नमस्कार दोस्तों, स्वागत जो आपका आता है सैटरडे और सैटरडे को हमारा टाइम टेबल होता है अर्थव्यवस्था। तो उस अर्थव्यवस्था से संबंधित आज भाग दो हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों ज़्यादा समय न गंवाते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो सेशन। तो दोस्तों आज का जो हमारा अर्थव्यवस्था का जो पहला यहाँ पर क्वेश्चन निकल कर आ रहा है तो वह ऊपरी लागत का आशय उन खर्चों में से है जो। तो दोस्तों इसमें क्वेश्चन है कि जो ऊपरी लागत का आशय उन खर्चों में से है जो, तो यहाँ पर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा मशीनरी तथा उपस्कर खरीदने के लिए किए जाएं, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर एक सही हो जाएगा, मशीनरी तथा उपस्कर खरीदने के लिए किए जाएं, यानी कि ऊपरी लागत का आशय उन खर्चों में से है जो मशीनरी तथा उस उपस्कर खरीदने के लिए किए जाएं। ठीक है, तो जो ऊपर लागत होती है ये उत्पादन की वे लागतें हैं जो उत्पादन के साथ परिवर्तित नहीं होती हैं, ये उत्पादन के स्तर से स्वतंत्र होती हैं। वास्तव में फर्म को ये लागतें उठानी ही पड़ती हैं। यदि फर्म थोड़े समय के लिए उत्पादन बंद भी कर देती है, इनमें भूमि और बिल्डिंग लगान पर लेने, उधार ली गई मुद्रा पर ब्याज, इंश्योरेंस, संपत्ति कर, मूल्यह्रास, मशीनरी तथा उपस्कर खरीदने के लिए किए जाएं, स्थायी स्टाफ की मजदूरी और वेतन आदि भुगतान शामिल होते हैं। यानी कि अगर आप फर्म को बंद भी कर दें तो भी अगर आपकी कंपनी में अगर कोई स्थायी मजदूर हैं, आपने कोई भूमि लीज पर ले रखी है, आपने कोई ब्याज ले रखा है, तो ये सब कीमतें आपको चुकानी ही चुकानी पड़ेंगी, भले ही आप उत्पादन कर रहे हो या न कर रहे हो। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, तो वो हो जाता है किस फर्म के सुलाभ, यहाँ पर है किस नहीं आप किसी कर दीजिए। ठीक है, तो किसी फर्म के सुलाभ क्या हैं, तो दोस्तों जो किसी फर्म के सुलाभ होते हैं तो वो हो जाते हैं आपके उत्पादन लागत में बचत, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो उत्पादन लागत में बचत। ठीक है, तो किसी फर्म के जो सुलाभ हैं वो फर्म के उत्पादन लागत में बचत होती है जो उसे संपूर्ण उद्योग के विस्तार के परिणाम स्वरूप प्राप्त होती है। ये किसी व्यक्तिगत फर्म की उत्पादन मात्रा के स्तर पर निर्भर नहीं होती है। मार्शल ने इसे ब्राह्म बचतें, ठीक है, यानी कि एक्सटर्नल इकोनॉमिक्स कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद को मापा जाता है। दोस्तों जो वास्तविक सकल घरेलू उत्पाद है इसको स्थिर दामों पर मापा जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर थ्री सही हो जाएगा। ठीक है, तो जब जीडीपी की वर्तमान कीमतों के आधार पर गणना की जाती है तो उसे वर्तमान कीमतें या मुद्रा रूप जीडीपी कहते हैं। दूसरी ओर जब जीडीपी की गणना एक दिए हुए वर्ष में स्थिर कीमतों के आधार पर की जाए तो उसे स्थिर कीमतों पर जीडीपी अथवा वास्तविक जीडीपी कहते हैं। ठीक है, तो जो वास्तविक जीडीपी होती है वो होती है वर्तमान वर्ष के लिए जीडीपी गुणे आधार वर्ष अपान वर्तमान वर्ष सूचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, जो बैंक निक्षेप बिना नोटिस के निकाले जा सकते हैं, जो बैंक निक्षेप बिना नोटिस के निकाले जा सकते हैं वो क्या कहलाते हैं, ये हमारा यहाँ पर क्वेश्चन निकल कर आ रहा है। तो देखिए वो कहलाते हैं मांग निक्षेप, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका एक यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो जो बैंक निक्षेप बिना नोटिस के निकाले जा सकते हैं वह मांग निक्षेप होता है होती है तथा इस पर ब्याज की दर बहुत कम होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, जो खर्चा कर दिया गया हो और वसूल न हो सके उसे कहते हैं। तो दोस्तों जो खर्चा कर दिया गया हो और वसूल न हो सके तो उसे कहते हैं निमग्न लागत, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पर सही हो जाता है। कौन सा? निमग्न लागत। निमग्न लागत यानी कि इसको बोलते हैं संक कास्ट। क्या कहते बोलते हैं? संक कास्ट। तो निमग्न लागत या संक कास्ट वह लागत होती है जिसकी वसूली न की जा सके। इसके विपरीत परिवर्ती लागत को वसूल किया जा सकता है। विभिन्न अर्थशास्त्रियों ने भिन्न भिन्न उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए लागत की भिन्न विभिन्न धारणाओं का उपयोग किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एकाधिकार शब्द किससे संबद्ध है? तो दोस्तों जो एकाधिकार शब्द है ये पूंजीवाद से संबंध है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो एकाधिकार उस स्थिति को कहते हैं जब उद्योग में एक ही फर्म होती है। एकाधिकार फर्म तथा उद्योग में कोई अंतर नहीं होता है। फलस्वरूप फर्म का मांग वक्र ही उद्योग का मांग वक्र होता है। एकाधिकार की स्थिति किसी पूंजीवाद में भी हो सकती है और मिश्रित अर्थव्यवस्था में भी। सामान्यतः इसे पूंजीवादी व्यवस्था के संदर्भ में देखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवन, ऐसा अर्थशास्त्र जैसा उसे होना चाहिए यह कथन निम्न में से किसके संबंध में है? तो दोस्तों इसका जो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा, क्वेश्चन जो है कि ऐसा अर्थशास्त्र जैसा उसे होना चाहिए या कथन निम्न में से किससे संबंध है? तो ये जो कथन है ये आपका मानक अर्थव्यवस्था से संबंध है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, मानक अर्थव्यवस्था से संबंध है। ऐसा था जैसा उसे होना चाहिए यह कथन मानक अर्थव्यवस्था से संबंधित है। मुद्रा अर्थ अर्थशास्त्र मुद्रा के मूल्य, उसके परिणाम, आय व्यय सिद्धांत, स्वीप स्फीति अवस्फीति आदि का अध्ययन करता है, जबकि राजकोषीय अर्थशास्त्र सरकार की राजकोषीय नीतियों, बजट, सार्वजनिक ऋण इत्यादि का अध्ययन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल लागत किसके बराबर होती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो जो मूल लागत होती है ये आपकी परिवर्ती लगा लागत में प्रशासनिक लागत का योग के बराबर होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। परिवर्ती लागत में प्रशासनिक लागत का योग के बराबर होती है मूल लागत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण निर्भर करता है। तो दोस्तों किसी जो कोई अर्थव्यवस्था होती है उसमें पूंजी निर्माण किस निर्भर किस पर निर्भर करता है, ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो जो पूंजी निर्माण है वो कुल बचत पर निर्भर करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में पूंजी प्रधान उद्योग का सर्वोत्तम उदाहरण कौन सा है? तो दोस्तों भारत में जो पूंजी प्रधान उद्योग का सर्वोत्तम उदाहरण है वो है इस्पात उद्योग, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही हो जाता है। तो भारत में पूंजी प्रधान उद्योग का जो सर्वोत्तम उदाहरण है वो है इस्पात उद्योग। पूंजी प्रधान उद्योग वे उद्योग होते हैं जिनमें पूंजीगत परिसंपत्तियों में उच्च निवेश की जरूरत होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, वैश्वीकरण का अर्थ क्या है? तो दोस्तों जो वैश्वीकरण का अर्थ होता है तो वो होता है घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका तीन यहाँ पर सही हो जाता है। घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण वैश्विक वैश्वीकरण कहलाता है। ठीक है, तो देखिए वैश्वीकरण का जो तात्पर्य होता है वो होता है घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण। शब्द वैश्वीकरण का उपयोग अर्थशास्त्रियों के द्वारा वर्ष 1980 से किया जाता रहा है। ठीक है, हालांकि वर्ष 1960 के दशक में इसका उपयोग सामाजिक विज्ञान में किया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार द्वारा लगाए गए अवरोधों या प्रतिबंधों को हटाना कहलाता है। तो दोस्तों जो सरकार द्वारा लगाए गए अवरोध या प्रतिबंध होते हैं वो क्या कहलाते हैं? ठीक है, तो उनको कहते हैं उदारीकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका दो यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो सरकार द्वारा लगाए गए अवरोधों या प्रतिबंधों को हटाना उदारीकरण की प्रक्रिया का हिस्सा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तो देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है। वह पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कीमत निर्धारित किसके द्वारा होती है? तो दोस्तों जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है उसमें जो कीमत का निर्धारण होता है तो वो मांग और पूर्ति के द्वारा होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में कीमत निर्धारण पूर्ति और मांग यानी कि सप्लाई एंड डिमांड के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, रखो और निकालो निम्न में से किसकी नीति है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो रखो और निकालो ये आपकी पूंजीवाद की नीति है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो पूंजीवादी जो अर्थव्यवस्था है उसकी नीति है रखो और निकालो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साम्यवाद के अनुसार समाज का मुख्य दुश्मन कौन है? तो दोस्तों जो साम्यवाद है इसके अनुसार समाज का जो मुख्य दुश्मन है वो है निजी संपत्ति, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। देखिए जो साम्यवाद है ये मार्क्सवाद का उन्नत रूप है। मार्क्स ने पूर्ण समाजवाद की स्थापना की चार अवस्थाएं बताई है। एक पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, दूसरा श्रम की तानाशाही, तीसरा समाजवादी समाज, चौथा साम्यवादी समाज। साम्यवाद समाज का मुख्य दुश्मन निजी संपत्ति को मानता है। साम्यवाद का उद्देश्य पूंजीपतियों का संपत्ति पर से अधिकार समाप्त करना होता है, क्योंकि यही एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का शोषण करने हेतु प्रेरित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी देश का आर्थिक विकास किस पर निर्भर करता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में रिपीट हुआ है कई बार। ठीक है, तो जो किसी देश का आर्थिक विकास है ये ये आपका ये जो तीनों दिए गए हैं यानी कि बाजार का आकार, प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण, इन सभी पर जो है निर्भर करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ठीक है, तो जो किसी देश के आर्थिक विकास के लिए प्राकृतिक संसाधन, पूंजी निर्माण एवं बाजार का आकार इत्यादि महत्वपूर्ण कारक होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, फर्में जो भुगतान बाहर वालों को उनकी वस्तुओं और सेवाओं के लिए करती हैं कहलाते हैं। तो दोस्तों जो फर्में जो भुगतान बाहर वालों को उनकी वस्तुओं और सेवाओं के लिए करती हैं वो कहलाते हैं, तो वो क्या कहलाते हैं ये आपका यहाँ पर पूछा गया है। ठीक है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा सुस्पष्ट लागत, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जो भुगतान बाहर वालों को उनकी वस्तुओं और सेवाओं के लिए फर्मों द्वारा किया जाता है उसे सुस्पष्ट लागत कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, उत्पादन सामाजिक दृष्टि से आदर्श स्तर पर होता है। ठीक है, उत्पादन सामाजिक दृष्टि से आदर्श स्तर पर होता है, तो ये कब होता है? पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत। कब होता है? पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका तीन सही हो जाएगा। तो पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत उत्पादन सामाजिक दृष्टि से आदर्श स्तर पर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा, तो वो है पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार के अंतर्गत फर्में होती हैं प्रायः। तो दोस्तों जो पूर्ण प्रतिस्पर्धा बाजार है इसके अंतर्गत जो फर्में होती हैं वो प्रायः कीमत लेने वाली होती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर आपकी चौथा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज के इस जीके सेशन का अंतिम जो क्वेश्चन है वह है श्रम विभाजन की धारणा का समर्थन किसने किया था। तो दोस्तों जो श्रम विभाजन की धारणा है इसका सम, आपका क्वेश्चन है श्रम विभाजन की धारणा का समर्थन किसने किया था, तो इसका जो समर्थन है ये स्मिथ ने किया था, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। ठीक है, तो आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक तथा प्रतिष्ठित संप्रदाय के प्रणेता एडम स्मिथ। तो देखिए एडम स्मिथ जो है ये आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक भी कहे जाते हैं तथा प्रतिष्ठित संप्रदाय के प्रणेता भी कहे जाते हैं, जो कि एडम स्मिथ हैं। ये श्रम विभाजन की धारणा का समर्थन किया था इन्होंने, और इस धारणा के अनुसार यदि किसी कार्य की संपूर्ण प्रक्रिया को एक ही व्यक्ति द्वारा न कराकर उसे विभिन्न चरणों को भिन्न भिन्न लोगों से पूरा कराने की प्रक्रिया ही श्रम विभाजन कहलाती है। ठीक है, तो दोस्तों ये थे आज के ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज के अर्थशास्त्र भाग दो, और इसी तरह से भाग थ्री भाग फोर ये चलता रहेगा जब तक आपकी एग्जाम नहीं हो जाते तब तक मैं इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कंप्लीट कराने की को, पूरी कोशिश करूँगा। उसके बाद कल है संडे, और संडे को आपका दिन है सामान्य ज्ञान विविध का, जिसमें हम विविध क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों आप बस हमारे साथ बने रहिए और इसी तरह से एंजॉय करते रहिए।